खरगोन जिले का सनावद मार्ग इन दिनों आकस्मिक दूरघटना का कारण बना हुआ है पिछले एक सप्ता में कही न कही छोटी बड़ी दूरघटनाओं के कारण खरगोन सनावद मार्ग का भुलगाओ फाटा और सजना के बीच घटना हो रही है एसी ही एक घटना गुरुवार दोपर तीन बजे घटी थुई जिसमें गोगाओ निवासी अब्दुलकरीम हामीद खत्री 48 साल पत्नी महमुना भी अपने पोते अबुजर 12 साल के साथ खरगोन के गोगाओ से शादी में शामिल होने सनावद आये थे जाहसे वापस जाने के दोरान भुलगाओ फाटे और सतजणा के बीच एक बुलेरो वाहन ने दोपईया को अपनी चपेट में ले लिया क्रत्य दर्शियों ने बताया कि बुलेरो वाहन का टायर पंचर होने से वाहन अनियंत्रित होकर दोपया वाहन को अपनी चपेट में ले लिया था जिसके चलते अब्दुलकरीम की मोत हो गई वही उनकी पतनी और एक बारा वर्शिये बेटे को गंभीर हालत में इंदोर रेफर किया गया है घटना के बाद नगर के खत्री समाच के नागरिक बड़ी संक्या में अस्पिताल पहुचे सनावत से प्रभु दोगाया की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें